आई की रसोई में आपका स्वागत है सर्दियों का मोशम शुरू हो गया है आज मैं आपको मेति के पराटे भरवा मेति के पराटे बनाना बताऊंगी मेति गर्म सर्दियों में बहुत आती है इसलिए अच्छे से खूब पराटे बनाए और खाएं इसके लिए मैंने लिया है मेति को साफ करके दोस्तों और मिक्सी में पीस लिया है उसके साथ मैंने थोड़ी हरी मिरज में मिला दिया है और उससे मैंने ये आटा बना लिया है आटे में गूंद के नमक डाल के नमक और मेति और इसको मैंने एक आटे का डो बना लिया है उसके बाद मैंने आलू उबाले और आलू लेके छील के उन्हें उबाल के छील के और इसमें मैंने मसाले मिला दिया है हरी मेरिच डाली है, नमक डाला है गरम मसाला, थोड़ी अमचूर पाउडर और पिसा धनिया और इसका भी मैंने एक डोग बना लिया है भरने के लिए अब मैं आपको पराठा बनाना बताती हूँ आठा लेंगे और इसको एक कटोरी की शेफ दे देंगे हम जिसमें हमारा ये आलू का मिक्षर अच्छे से आ जाए अब ये लेंगे आलू और पराठे के अंदर बर देंगे अब इसको बन करके थोड़ा आठा लगाके और बेल लेंगे आलू का मिक्षर बनाते हूँ आलू को बिल्कुल अच्छे से मैश कर ले नहीं तो ये पराठे से बाहर आएंगे और हमारे पराठे फट जाएंगे इस टाइल में बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी पराठे बनेंगे मेथी आलू के पराठे अब मैं इसको सेख लेती हूँ तवे पर इज़र मैंने तवा गरम कर लिया है दोस्तो पराठे तो कही तरह से बनते हैं में ठीके पर आप इस तरह से बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे ट्राइ ज़रूर करके देखना अब मैं इस पर थोड़ा टेल लगा लेती हूँ आप चाहो तो गी भी लगा सकती हूँ और इसको करा रहा होने तक हम दबा दबा के सेख लेंगे सर्दियों में तो दोस्तो पराठो का मजा ही कुछ हो रहा है तो अच्छे से करारा कर लें पराठे को आप चाय से खाएं पराठे को आप चाय से खाएं दही से खाएं चटनी से खाएं ऐसे भी खाएं बहुती स्वाद लगेगा बहुत इजी है दोस्तो बना के खाएं जरूर और दूसरों को भी खिलाएं मेथी आले गाथ तेस्टी पराठा कि नमाद मीरच रही मेरच दनिया पौर्ड़ में स्वड़ को निया पॉर निया जास्टाइब लुटॉ किसी को कम पसंद है किसी को जादा इस लिए जिसको जैसा पसंद है वैसा बनाए और यह मेरा नेथी आलू का पराठा तयार है टेस्टी पराठा मखन से भी खा सकते हैं और स्वाद लगे और पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें धन्यवाद